खाली हो जावे का मतलब जैसे रहट होता है बांतियां खाली हो करके नीचे कुए में जाती है फिर भर करके ऊपर आती है ऐसे ही पांसो शास्सो करोड जो भी मनुश्यात्माई है सारी की सारी मनुश्यात्माई जब तक नीचे न उतन है तक तक पहले नंबर की आत्मा ऊपर नहीं जा सकती है इसलिए बोला के परम नाम खाली हो जावेगा फिर पहले नंबर की आत्मा पहुंच जावेगी ग्यान की बात पूछो परसनल बाते हैं बाद में कर लेना जादी जूट की दुनिया में जूटे दंदे करेंगे तो कुछ नो कुछ जूटा काम करना पड़ेगा काजर की कोटरी में कैसो हूँ सयान हो जाए एक लीक काजर की जरूर लागी है पहलागी है हाँ धंदा लवकित भी होता है धंदा अलवकित भी होता है अलवकित धंदा करने वालों का भी पेट भरता है और अलवकित धंदा करने वालों का भी पेट भरता जूट अब जो चाहिशो कर ये तो बता दिया है सब धंदों में है नुक्सान सिवाए एक ईश्वरिय धंदे के और देखने में भी भी आता है दुनिया के साथ धंदे चौपट होते जा रहे हैं क्योंकि सच्चाई से जो धंदा करना चाहता है उसका धंदा जूटी दुनिया पनपने नहीं देती है आखरे इंकलकार खाने बंद होते जा रहे हैं जूटे लोगों की संक्या बढ़ती जा रहे हैं जूट का धंदा पनपता जाता है तो क्योंकि सच्चाई का धंदा अपना लेवे हैं जिसमें फायदा ही फायदा है नुकसान तो एक पैसे का भी लेगी बाबा कहते हैं बाबा कहते हैं बाबा हुआ हुँ क्या काय में बाबा हुआ हुँ ब्रामा के बंधन में बाबा हुआ हुआ हुँ मुझे भी बंधन है क्योंकि बंधन की दुनिया में आता हुँ बंधन की दुनिया में बंधन में पड़े हुए बच्चों को निकालने आता हुँ तो बंधन वाले बच्चों के साथ रह करके मुझे भी अपना काली करना पड़ता है बंधन तो जरूर रहेगा बंधन में रह करके निर बंधन बनना यही बड़ी बात है और पर तो 24 गंटे याद करो 24 गंटे कोई ज्ञान तो सुन सकता है क्योंकि त्रेसर जन्मों के सुनने के आदी है सुनने में तो बहुत मल्याता है दारन दरना नंबर बार होता है परन्तु याद तो 24 गंटे नहीं हो सकती याद में बायलोरा डालती है माया तो याद कोई स्थाज नहीं है याद में ही कच नहीं है निरंतर याद हो जाए तो अहो भागे हाँ निरंतर याद हो तब ही सकती है जब बाप को पूरा पूरा पहचाना हो पूरी पहचान नहीं है बाप से क्या प्राप्ति होती है ये जानकारी नहीं है तो याद भी निरंतर नहीं होगी याद तख्ली ही होती जाती है आप में नंबर वाद होती है तो बाप ये इसका सामू में नंबर वार होता है ये के सिंगल सिंगल नंबर वाद तो सामूह प्रूप से भी समूह नंबर वार है जो भी धर में वो धर्म साथ नंबर वार है धर्म पिताओं के फालुँर्स भी नंबर वार है दरम के ताएं भी नंबर बार हैं और परमदाम से जब आत्मा आती है तो भी नंबर बार आती है इकत्थी तो कोई आई नहीं सकती इसलिए गायन भी है बक्तिवार्ग में अकेले आई हैं और अकेले जाना है अगर जन्बी भी होता है मालो दो या तीन बच्चे जुड़मा पैड़ा होते है तो उनमें अंतर होता है या नहीं एक साथ पैड़ा होते है अंतर होता है और यह तो परमधाम से आने की बात है जन्म लेने की तो बात नहीं है जो भी आत्में परमधाम से आती है नम्मरवारी ही आती है और नम्मरवारी उनको बापस जाना है ये रुद्र माला है, पांसो साथ सो करोड की माला है, माला में मन के एक के बाद दूसरे होते हैं क्योंकि घर घर में वो युद्ध चलता है, ऐसा कोई घर नहीं है, जिसमें इस्त्री पुरुष के बीचे में युद्ध ना चलता हो, इस्त्री कोई घर कहा जाता है, वो युद्ध चाए महाबारती युद्ध हो, चाए रामान का युद्ध हो, चाए देवासुन संग्राम हो, हर एक युद्ध में निमित कौन बनती है, नारी ही निमित बनती है, इसलिए ग्रह युद्ध कहा जाता है, रुद्र माला के जो मनके हैं वो ज्ञानी तू आत्मा बाप के बच्चे है बाप स्यम महा रुद्र है और रुद्र के बच्चे भी रुद्र करना है रुद्र रूप दाग करने वाले हैं जूट की दुनिया के सामने विकराल रूप दाग कर लेते हैं नहीं तो ये जूट की दुनिया खलास नहीं होने वाली इसलिए रुद्र माला के जो भी आत्में हैं वो साथ जन जन मांतर के पुरुष हैं राजाएं हैं क्योंकि उन्होंने राज योग सीख करके राजाएं प्राप्तिके बगवान बाप आते हैं तो निराधार बनाते हैं स्वाधीन बनाते हैं आधीन होना नहीं सिखाते हैं दुनिया के जितने भी मनुष्ये हैं मात्माएं हैं सन्यासी हैं धरमपिताएं हैं वो साब आधीन बनाने वाले हैं कोई स्वाधीन नहीं बना सकता बनाता ही नहीं एक भगवान ही है जो आकर के स्वाधीन राजा बनाता है राजा किसी के आधीन में होता है और मुर्ली सुनने की दरकारी क्या रहे गई करमधाम में बापस जाने के लिए तो ये सारी पढ़ाई है कोई पढ़ाई पढ़के स्वेच्छा से पढ़ाई पढ़के परमधाम जाने लाइक बन जाते कोई नहीं पढ़ते हैं तो करम भोग भोग करके आध में किस स्थित्यों को प्राप्त करते करम भोग जास्ती है पड़ाई भी नहीं है तो दर्मराज की सजाओं से देवान छांच दिया जाता है देवान का जो भी छिलका है वो दर्मराज के दंडों से उतर जाएगा तो बापस परमदाम जाने लाइक बन जाएगे तो अभी अगर कोई कहता है कि हमारा देवान खतम हो गया तो यह जूटी बात है यह सची बात है है यह जूटी बात हो गया जाएगा आपको गलत फैम ही हो गई के शिरु बाबा बारह सिविलिंगों में प्रवेश करता है बारह में बाप के रूप में प्रवेश करेगा तो क्या ज्यादा में प्रवेश कर सकता है एक ब्यापी है या अनेक ब्यापी है मुकर्रर का मतलब क्या हुआ मुकर्रर माना सदाकाल संगम युग में जब बाप बाप के रूप में एक बार प्रितक्ष हो गया तो जब तक संगम युग है तब तक एक ही पूलरत के द्वारा सारा कारी संपन होता है इसलिए बारे रुद्र नहीं है बारे जोतिर लिंगम नहीं है एक ही जोतिर लिंगम है बाकी ज्यारे रुद्र है ज्यारे रुद्र गनगा है हुए है शीव तो सिर्फ है एक में ही बाप के रूप में प्रितक्ष होता है बकी बाप दादा बच्चों में प्रवेश कर सकते है अनेक बच्चों में प्रवेश करके पाट बजाते है शीव कोई सरव्यापी नहीं है दो चार व्यापी भी नहीं है अगर दो चार व्यापी हो जाए दो व्यापी भी हो जाए तो दो मतें हो जाएगी या एक स्रीमत रहेगी तो दो मतें हो जाएगी बैतवादी दुनिया बन जावेगी और द्वैतवादी दुनिया में तो ठका ठक जरूर होगी जगड़ा होगा लड़ाई होगी, मारा मारी होगी देवताइं होते हैं द्वैत और द्वैत्य होते हैं द्वैत द्वैत्यों का काम है लड़ाई जगड़ा करना दिती से बनता है द्वैत्य जिती अठाग बेगटन करने वाली तोड़ फोड़ करने वाली भगवान बाग तो हम बच्चों को अध्वायत बनाने के लिए आये बसुदैव कुटम्बकम सारी दुनिया एक कुटम्ब बन जावे तो एक बाप होगा तब एक कुटम्ब बनेगी या जो चार बाप होगे तो कुटम्ब बनेगी बाप भी एक ही होगे चाहिए तो बाप एक व्यापी होकर आता है अनेक व्यापी होकर नहीं आता पुरत्रावतार है ही नहीं अगर एक बाप को नहीं पहचाना है निश्चयात्म कुद्धी से नहीं पकड़ा है तो बटकेंगे नहीं और क्या इस्तिर हो जाएंगे आज निश्चय पेडा करते हैं कल निश्चय उखार देती है माया तो एक बाप के बच्चे हैं ये रावन के बच्चे हैं क्या कहेंगे रावन के बच्चे हैं निश्चय पुद्धी विजयते हैं अनिश्चय पुद्धी खलास आत्मा खलास नहीं होती है आत्मा का पद ब्रस्टो हो जाते हैं जो पद लक्षमी नारण का बनना चाहिए बो पद नहीं बनता है पद ब्रस्टो हो जाते हैं इसलिए बोलायानिश्चय पुद्धी विनर्षे थे ज्यान में आते हैं शुरू आत्मा सतो पद निश्चय होती है तो निश्चय पत्र स्टांपेपर लिखे दे देते हैं फिर संग के रंग में आते हैं तो पद निश्चय बुद्धी विनर्षे थे आते हैं शुरू आते हैं शुरू आते हैं विनर्षे थे विनर्षे थे जब चारो तरफ मौत ही मौत देखेंगे चार ओर एटम पंप फटेंगे तब वो भी भगवान को मानेंगी कहेंगी ओ गौद फदर उनके मुँझे भी अनायास निकलेगा वो भी भगवान का साहरा लेंगी कि शांती धाम में शांती होती है हुआ होती है और सुक हमें सुक ittingढ तो बिना सरीर का क्या कि सुक mand में शुख भी चाहिये और सुक में से सांती अगर अटादो तो अगर हो जाए कि नागता है इसलिए सांती भी चाहिए कि अगराज एक परिवारी की माला है, राजाई प्राप्त करने वालों की माला है, राजाई घराने में आने वालों की माला है, जिन्होंने राज योग सीखा है, और राज योग तब ही सिद्ध होता है, जब तन, मन, धन, समय, संपर्त साब आरपन कर दिया जाए, तब आत्मा को राज घराने की प्राप्ति होती है, ये राजाई की सिख्षा सिवाई एक बाप के, और दुनिया में कोई मनुश्य आत्मा नहीं दे सकती, भगवान बाप ही आकर के राजाउं का राजा बनाते हैं, इसलिए गीता में लेका है, हे अर्जुन, मेरे प्रतिसमर पे दभाव दान दर ले, मैं कोई देह दारी नहीं हो, जो तेरे को एहंकार आए, मैं तो देह से परे हूँ, विदेह ही हूँ, मुझे कुछ भी इस दुनिया से बापस नहीं ले जाने, मेरी कोई इच्छा नहीं है, जो आतमा इच्छा नहीं है, उनको अपना रथ है, तो स्वार्थ ही होती है, मेरोग तो कोई जनम में अपना शरीर है ही नहीं, मैं तो आता ही हो अंतिम एक जनम में, और वो भी पराए शरीर में आता हूँ, मुझे तो कुछ लेना देना नहीं है, तो ऐसे बाप के प्रतियारपण में होने में क्या गाता आजावेगा, इसलिए, मुरिली में बोला है, कि जो राजाई प्राप्त करते हैं, वो यहाँ समर्पित होगर बैठते हैं, अब वो चाहे इस्त्री हो, चाहे पुरुष हो, पुरुषों को लिखित रूप में सरेंडर करके नहीं रखा जाता है, हाँ वो आपन को समर्पित समझ सकते हैं, इतन मन धन साथ, तेरा, इतना पासलग खोल के बैठ सकते हैं, पुरा हिसाब किताब दे, सब कुछ तेरा, कुछ नहीं, कुछ नहीं पेरा, बाप कोई किसी का ले लेते हैं क्या, कहते हैं तुम अपन अपने पास ही रखो, सिर्फ इशुर ये सेवा में लगाते जाएं, विश्युकल्यान की सेवा में लगाना है, सारे विश्युका उद्धार करना है, विश्युकल्यान का लिए बाप के बच्चे हैं, तो विश्युकल्यान में ही लदावे नी, आइसे थोड़े ही कि हम Gujarat के हैं तो हम Gujarat में अपना धन खर्च करेंगे नहीं हम विश्व पिता के बच्चे हैं तो सारे विश्व के दिये लिए ऐसे विश्व के लियानकारी मेरे बच्चे राज घर आने में आते हैं उनको कहा जाता है अस्त्य देव, वो देवताये हैं, जो देवताये होते हैं, वो 84 जन्म लेने वाले होते हैं, या कम जन्म लेने वाले होते हैं, 84 जन्म लेने वाले को ही देवता कहा जाता है, कम जन्म लेने वाले तो खंडित हो गए, खंडित को देवता नहीं कहा जाता है, तो जो देवता हैं, वो सब सूरिवंशी हुए, या चंदरवंशी भी हुए, सब सूरिवंशी है, हीरो पाइटदारी के हीरो बच्चे हैं, हीरो पाइट बजाने वाले हैं, 500-700 करोड की दुनिया के बीज, बीज रूप बाप पूरवजी का पार्ट बजाने वाले, वो एक एक बीज में एक एक दुनिया समाई हुए, वो अपने अपने दुनिया के हीरो हैं, हीरे को हीरो कहा जाता है, और रतन, और रतन तुन्नाव प्रकार के होते हैं, उनमें हीरा भी है, मोती भी है, मानक भी है, पुकराज भी है, पन्ना भी है, एक से एक उची वेल्यू वाले हैं, एक से एक कम वेल्यू वाले हैं, जैसे के ब्रामनों की नौ कुरियां की नी जाती है, ऐसे ही नौ रतन भी हैं, ब्रामनों की नौ कुरियां, एक से एक उची कुरिके हैं, तो नौ रतन अलग, और अस्त देव अलग, हाँ, अस्त देव जो हैं, वो सारी दुनिया के पूर्वजें, सबसे पहले पूर्वा, मना सबसे पहले, जमाने जन्म लेने वाले, संगम युग में उन्होंने अपनी प्राक्ति किये हैं, संगम युग में ही उन्होंने स्वर्गता इस्थापन किये हैं, सारी दुनिया पीड़ी दर पीड़ी उनसे जन्म लेती है, जो रतन हैं, वो कम वैल्यू होने के कारण, और और धर्म में कनवर्ट होती हैं, जो कनवर्ट होने वाले हैं, वो ही रोपार्ज धारी नहीं हो सकते, एक ही आलू का बीज, वो ही आलू दक्षन भारत में जब बोया जाता है, तो गैस पैदा कर देता हैं, और वो ही आलू उत्तर भारत में पैदा किया जाता है, तो गैस ही नहीं, बहां का आलू सारे भारत में भेजा जाता है, पसंद किया जाता है, तो बीज तो एक है नेकिन धरणी तो एक नहीं है धरणी तो दो हो गई न धरणी को माता कहा जाते है लोग तो धरती माता कहते हैं तो जड़ धरती को समझ लेते हैं बंदे मातरम अब जड़को क्या बंदना की जाती है जड़को माथा जुकाया जाता है क्या जुकाया जाता है नई माथा तो चैतन्य को जुकाया जाता है तो जरूर कोई धरनी माताएं है नम्बरवार जिनकी बंदना की जाती है उनमें मुख्य हैं दो एक है भारत माता और दूसरी है जगदंबा भारत माता की बंदना की जाती है बोलते हैं भारत माता की जै ऐसे नहीं सुना होगा जगदंबा की जै माता दी करेंगे लेकिन जै नहीं करेंगे जगदंबा सारे जगदंबा सारे जगदंबा हिंदू, मुसल्मान, सिख, इसाई साब आ जाते वो सारे जगदंबा है जैसे दिल्ली दिल्ली की गोद में हर धर्म ने राजी किया है दिल्ली की गोद में हर धर्म के बच्चे खेल खेलते हैं तो बो है जगदंबा और बो है बारत माता लेकिन बारत माता शिवशक्ति अवतार गाया जाता है जगदंबा के लिए ऐसे नहीं कहते हैं शिवशक्ति अवतार क्योंकि वो विदेशियों के प्रभाव में आ जाती है प्रभाव में आने से उनकी प्रजा बनना पड़ता है प्रजा आधीन होती है या स्वाधीन होती है आधीन हो जाती है आज सारे जगद की माता है चाई भारत में हो चाई विदेश में सब आधीन बनी होई है या स्वाधीन है माताओं की सारी दुनिया में क्या आलत है आधीन बनी होई जगदंबा होती है द्वापर कल युग में द्वापर कल युग में जगदंबा का वर्चस्व है और सत्यगत रेता में सिर्फ भारती होता है भारत की इधर नहीं होती है तो सु कहते हैं भारत माताशिव शक्ति अवता प्योरिटी की बात है अगर जगदंबा प्योरिटी की अगर शक्ति अगर जगदंबा की इधर जगदंबा की इधर नव ग्रह आरे घर गरपस तो सुना है की नहीं सुना है ग्रह माने घर तो ये नव ग्रह है ये भी एक प्रकार के घर गरस्त है जैसे नवत ग्रह होते हैं वैसे ही ब्रामनों की नव कुरियां होती है नव ग्रह होते है और नव कन्याओं का पूजन होता है नव देवियां होती हैं अगर देवियां न हो तो गरगरस्त की स्थापना हो जावेगी है नहीं हो जावेगी तो देवियां भी है तो उनके पीछे कोई देवता भी होंगे तो पूरा घरग्रष्ट परिवार है और उनको फाड़ो करने वाले भी तो नबग्रह कहा जाता है कोई कम पावर्फुल है, कोई ज्यादा पावर्फुल है मुरली में नहीं आया है, अव्यत्वानी में डिरेक्शन है यह तो नहीं कहा सर्मठत रूप में करो या एक आकी करो कैसे भी करो, जो जेतना करेगा वो जेतना पावर्फुल कोई बच्चे मातेले होते हैं तो मातेले बच्चों को माता याद आएगी और नहीं आएगी यहाँ याद करने की बात नहीं है यहाँ तो आवान करने की बात है आवान करना अलग बात और याद करना अलग बात याद तो हमें से फेक शिव बाबा को करना और आवान सिवकी शक्ति को करना है सिवकी शक्तिया नमबर वार है और नमबर वार शक्तियों में कोई अबबल नमबर भी होगी जो अबबल नमबर होगी वो अबबल नमबर पार लगाने वाली पार्वती होगी तुम साब पारवतियां हो, साब पार लगाने वाली हो, मने नंबरवार हो, कोई अबन नंबर शिवशक्ती भी है, जो अपनी पवित्ता के मिरदुखों किसी के हवाले नहीं करने वाली है, एक शिव बाबा, दूसरा नुपोई, तो उसका आवाहन करना पड़े, प्यरिटी की पावर से ही दुनिया के सारे काम होते हैं, तो स्वर्ग भी, कों सी पावर से स्थापन होगा, पवित्ता की पावर से ही स्वर्ग स्थापन हो सकता है, यह रुद्रमाला के मन के राजा तो बनने वाले हैं, लेकिन हिस्ट्री में इन राजाओं की दसा क्या हुई अप अवित्र हो करके रहे सैकन और आनियों को रहने वास में रखा या पवित्र बन करके रहे मर्यादा पुर्शुत्र बन करके रहे क्या बन करके रहे अप अवित्र रहे तो इनिके बसकी बात नहीं है स्वर्गी स्ठापन करना यह पवित्ता के लंगड़े हैं इसलिए कहानी बनी हुई है अंदे और लंगड़े की कहानी अगर यह बिशय बैतरनी नदी पार करनी है तो क्या गरना पड़े अंदे का सहारा लेना पड़ेगा वो है अज्ञान की अंदी ज्ञान नहीं है और उत्रमाला के मनके अपवित्ता के लंगड़े तो लंगड़ों को सहारा लेना ही पड़ेगा अगर विशय बैतरनी नदी पार करनी है तो नहीं तो यह बंदरीयों की सेना है यह पार लगाएगी नहीं और ही डुबाय देगी कहा जाता है बंदरों की सेना बड़े इस्त्री चोले हैं तो भी जनम जनमांतर के राजाएं हैं राजगराने में जनम लेने वाले हैं तो आपने बताया जाना है कि बच्चे बच्स को आगे पढाना है वीदेशय को अंगरे जी दो इत्दक सेवा करना थे तो अंग्रेजी पढ़ा लो अरे अंग्रेजी कोई एजुकेशन कहा जाता है एजुकेशन में सिठ अंग्रेजी आती है क्या अंग्रेवाजी है लेना कितना आता है पढ़ाने किताब लुकेशन का मनें डागली, पढ़ाई, पढ़ाने का इसाब किताब है अब जो जैसा होगा वो जैसा बना वेगा बना वेगा या नहीं बना वेगा गाड और गाड़िस बनने वाले होंगे गाड और गाड़िस होंगे तो क्या बनावेंगे गाड़ गाड़िस बनावेंगे गाग और बिचिस होंगे तो तो वोई बनावेंगे इसलिए बाबा कहते हैं अपना पोटा मेल देखो. मनस्य आतमाउं के पास क्या है और तेवातमाउं के पास्का क्या है? और राक्सासों के पास क्या है? और भगवान के पास क्या है ? इसलिए गीता में निखा हुआ है भूतों की पूजा करने वाले भूतों को प्राक्त होते हैं भूतियों में जाके जन्म लेते हैं देवताओं की उपासना करने वाले देवियों में जन्म लेते हैं देवताओं से कुछ न कुछ प्राक्ति करते हैं और जो मेरी उपासने करने वाले हैं, वो मेरे को प्राक्त होते हैं, पाना थासो, पा लिया, फिर उनको कुछ भी प्राक्त करने की इच्चा नहीं रह जाती है, सब कुछ प्राक्त करना है, तो बगवान की उपासने करना है? नहीं तो बोई आल हो जावेगा भक्त हनुमान की पूजा करते है हनुमान राम की पूजा करते है राम से भी की पूजा करते है नहीं, संकर की पूजा करते है और संकर से भी की पूजा करते है अजी पंचक का पंचक का पचणा बाद में देखेंगे है थी जो और से बोलो ही आलका माता सुलाए हमारे कुछान ऴह रोगे है महावारत में शिखंडी का वो ही अर्थ है जो यहां ब्रामनों की दुनिया में ऐसी कन्याय माता हैं जो अपने गर को उंगुली पर नचाती है खुद नहीं नाचने वाली है सारे परिवार का राजा बनके बैठती है बो रुद्रमाला के बनके है क्या कहा जैसे जगदंबा जगदंबा का पार्ट राजा का है यह रानी बनने का है कौन सा पार्ट है राजा बनने का पार्ट है जण्म जण्मांतर का तो जण्म जण्मांतर का है जो राजा बनने का सुभाव संस्कार वाला है अगर इस अंतिम जण्म में इस्त्री चोला भी धार्वन करता है तो वो किसी के कंट्रोल में रहेगा यह कंट्रोल में चलाएगा क्या करेगा चलाएगा भगवान भी उतराए तो भगवान के भी कंट्रोल में रहने वाली जगदंबा नहीं है तो समझ लो जगदंबा की भुजाएं कौन-कौन बैठी हो जिए जो जगदंबा की भुजाएं है वो आधा टायम इस्त्री का पार्टी भी बजाती है और आधा टायम पुरुष का पार्टी भी बजाती है उसको शिखंडी कहा जाता है शिखा कहा जाता है चोटी को बाबा कहते तो चोटी के ब्रह्मन हो तुम नीचे गिरते हो तो सारी दुनिया नीचे गिर जाती है तो माताएं कन्याएं रुद्रमाला के मन के उंची उठती हो तो सारी दुनिया उंची उठ जाती है इसलिए बोला एक के पतित बनने से साब पतित बन जाते हैं और एक के पावन बनने से साब पावन बन जाते हैं इसलिए रामायन में लिखा है कि मैं कन्याव माताओं के लिए आता हूँ धर्नी पर जब ज़्यादा अत्याचार होते हैं तो धर्नी माता का अउद्धार करने के लिए मुझे आना पड़ता है ये धर्नी माता सिर्फ भारत को नहीं कहा जाता है इसको कहा जाता है अरे धरणी में सर्फ भारती है यह सभी देशे है सभी देशे इसलिए उसका नाम जगदंबा है सारे जगत की यंबा वो जगदंबा अभी विधर्मी बच्चों के कंट्रोल में आ चुकी है आज घर घर में माताओं का ये हाल है माता का कंट्रोल होना चाहिए बच्चे के औपर लेकिन वो क्या रहा है घर घर में वो क्रिश्चन बच्चे माताओं के उपर कंट्रोलर बने बैठे हैं गीता माता के पती परिमेश्वर बन गए कितना हरास हो गया भारत का तु कुछ नहीं कहा शरंडर आप किसको समझते हैं कागस पर लिवने वाले कोई सरंडर कहते यह प्रेक्टिकल में जो सरंडर हो उसको सरंडर कहते प्रेक्टिकल में देखा जाए सब समझें इसने अपना सारा तन सारा तन माने बीवी बाल बच्चे साब इश्वरिय सेवा में लगाई है, सारे मन की ताकत इश्वरिय सेवा में लगाई है, सारी जिन्दगी का कमाया हुआ धन इश्वरिय सेवा में लगाई है, सारे जिन्दगी का मान मर्तवा इश्वरिय सेवा में लगाई है, तन दन दाम सुहर्द परिवारा सबके ममताप ताग बटोरी साब ही कथा करेके इश्वर में लगाए उसको पाजाता संद समर्पित और सीधी सी बासा सर अंड़ गुर्ली में भी बोला है तुम बच्चे आए हो सार हथेली पर लेकर लो बाबा लेड़ो फिर आउर क्या रहे गया आजी पांच पांड़ो कैंसे पुत्तर बताए कुंती के पुत्तर नहीं थे पांच पांड़ो तीवी को दिहां से देखा करो हमारा पंड़ा कौन है शेव बाबा तो पंड़ा से पैदा हुए पंड़ो जैसे ब्रह्मा से पैदा हुए ब्राह्मन विशुनु से पैदा हुए वैश्नो शिव से पैदा हुए शैव एक मात्रा फालोवर या बच्चे के अर्थ में बढ़ जाती है ऐसे ही पंड़े के बच्चे पंड़ो पंड़ा का काम होता है रास्ता बताना वो बड़े ते बड़ा पंड़ा है शिव बाबा वो हमें रास्ता बताने आया है कौनसा रास्ता कि हम कैसे मनुष्य से देवता बने कैसे घर से नारे नारी से लक्षिमी बने ये राष्टा बताने का काम पंडे का है वो मुखिया पंडा है हम उसके बच्चे पंड़ों बाकि पंड़ों की माता हैं दो थी उसके पंडे का नाम महा भारत में पंडु रखा गया पंडु के पांच पुत्र थे उमकी दो पत्रिया थी एक कुंती और एक मांद्री कुंती बड़ी रानी थी और मांद्री छोटी रानी थी इन पांच पंड़ों से ये भारत के पांच धर्म बने हैं पंड़ों से सूरी वंच चंडर वंच बाद्री इस्लामी और सिख ये भारती धर्म हैं भारत में ही पंड़ों होते हैं विदेशों में तो विदेशी धर्म पनपते हैं इडिस्ठर और इडिस्ठर की आउलाद हो है जो अपने पुर्शार्थी जीवन की आदिसे लेकर अन्त तक माया के युद्ध में इस्ठर हो करके रहते हैं इसलिए उनका नाम पड़ा युद्ध इस्ठर जैसा काम वैसा नाम पड़ता है शास्त्रों में जितमे भी नाम हैं वो काम के उपर नाम पड़े इसलामी की बाद कहा हो रहे है इसलामी तो बोला ही नहीं बहुत दे बोला वो गलत बोल दिया सुदार लो ब्रह्मा बाबा भी समय अटक करके बोल देता है बुर्ली में बताया न ये ब्रह्मा इंटर्फियर करके बोलता है बालक काई बनाए दो वो परिच्छा लेने काई आए परिच्छा लेने आए तो उने बालक काई बनाए दो तो बालक काई बनाए दो तो बालक काई बनाए तो बस आम जुईया हो गए हाँ तो कहाँ जैनम लेगा नरख में लेगा शत्युमे मरने वाला कहाँ जैनम लेगा शत्युमे जैनम लेगा क्या हम बच्चे सत्युमे भी बाप को याद करेंगे बहां काउं से बाप को याद करना है आरे शत्युमे तो सुख मिल गया सुखी जीवन बन गया सद्गती हो गई फिर याद करने की क्या अगर काथ याद तो तब करते हैं जब दुख ही हो जाते हैं देवताय किसी को याद नहीं करते हैं वो सिर्फ अपनी आक्मा को याद करते हैं आक्मे किस्तिती में रहते हैं स्वाविमानी बन कर रहते हैं उनको किसी की दरकार नहीं अतनाई जैका नाक में दम आ गई भक्ति मार का एक भी अंश रहेगा तो शरी छोड़ना पड़ेगा तो भक्ति मार के कौन कोन से अंश हैं जैसे बिंदी लगाना और क्या बाबो ये बिंदी लगाना कान में जुमके पहनना चूड़ियां पहनना कोई बक्ति मार की बार बार बातें करना कहना कुछ और करना कुछ जैसे बक्ति मार में कथनी अलग होती है करनी अलग होती है ये सब बक्ति मार की बाते बक्ति मार की कोई एक बात है क्या बेर प्रकार की बाते हैं बक्ति मार की कल्प कल्प ब्रामा रिपीट होता है तो पुर्शार्थी भी उतना ही होगा ना जितना पहले कल्प में हुआ है वो तो ठीट लेकिन पूछना क्या चाहते तो निकाई नहीं पति पत्री दोनों ग्यान में चल रहे हैं तो दोनों को साथ साथ मदोवन संगठन में अटेंड करना है या अलग-अलग भी अटेंड कर सकते हैं हर आत्म का पुर्शार्थ अलग-अलग होता है कोई के साथ बंद कर के होता है क्या अलग-अलग भी जा सकते हैं हम ग्यान में चल रहे हैं तो हमको सबसे ओम शांती करना है या सिर्फ ग्यान में चलने वालों से ओम शांती करना है अगर सबसे ओम शांती करना है तो सब को पहले ज्यान की बात समझाना है कि ओम मने क्या और वो शांत कैसे होता है अशांत कब होता है तो उनकी समझ में आवेगा फिर उनसे ओम शांती करना धरमराज की सजाओं का पार्ट कब से शुरू होगा जब साप करम भोग चुक्तु हो जावेंगे और साप अपना अपना पुर्शात पूरा हो जावेगा तो जो रहे सहे पाप होंगे उन पापों को खलास करने के लिए रहे सहे देवान को खलास करने के लिए धरमराज का पार्ट शुरू होगा बाबा वहाँ पर हम आत्मी की सिती में रहेंगे तो वहाँ बेजिती कैसे होगी शुरू बाबा आते हैं सत्तर साल हो गए उन्हें पढ़ाते पढ़ाते और हम बच्चे उन बातों को नक कारते हैं नहीं मानते हैं और उन्टे काम करते हैं तो शुरू बाबा को बेजिती अनुभव होती है या नहीं क्यों नहीं अनुभव होती शुरू बाबा को बेजिती फिल क्यों नहीं होती है जिनको देह है उनकी वेज़िती होती है आत्मा की नज्ज़त और नबेज़ज़त आत्मा तो इज़्ज़त और बेज़ज़त दोनों से परे हो जाती तो इसलिए स्वर्ग में देवता हैं आत्मी की स्थिती में होते हैं इसलिए वहां बेजजत होने का कोई सवाल पैदा ही नहीं होता मुल्ली में बोला बोल्रेज का ताला लगाया गया है यह ताला कब लगता है और कब खुलता है गाड मने क्या बगवान और रेज मने क्या किरणे बगवान की कौन सी किरणे है ज्यान की किरणे है तो बगवान आतर की जो ज्यान देते है ब्रह्मा के द्वारा मुल्ली सुनाते है वो ही गाड रेज का ताला है वो साब ब्रह्मा कुमार कुमारियों को लग जाता है वो ज्यान की किरणे है जो इश्वरी ज्यान से मिलती है माया के बशीवूत होने से गाड रेज का ताला का काम करती है वो ताला कब खुलता है अरे गाड रेज का ताला होगा तो उसकी चावी कौनसी कंपणी में मिलेगी गाड रेज की चंपणी में जाना पड़े तो भगवान ही यहां करके गाड रेज का ताला कोलता है वो मुर्णीयों के महाबाग के उनका क्लैरिफिकेशन मिलता है और God ने इसका ताला खुलता है लेकिन अगर स्रीमत के बर खिलाव चलते हैं तो और ही सोगुना ताला लग जाता है बाबा भिष्णू का पार्ट कब शुरू होगा? और किस आतमा के द्वारा होगा? और नहीं नहीं आतिने ग्यान में तो बूल जाते हैं नक्षमी नायन के जन्म कब हुआ? है? इन लक्षमी नायन का जन्म कब हुआ? वो बताय दिया आज से दस वर्ष कम पाँच हजार वर्ष हुए जब लक्षमी नायन का जन्म हुआ ये मुरली छाचट के है उसे साथ से संच्यत्तर में लक्षमी नायन बनने वाली आत्माओं का प्रतक्षता अरूपी जन्म हो जाता है उन्हा आत्माओं को स्वेम भी अपने अंदर ये प्रतक्षता हो जाती है कि हमारा क्या पाट है और नंबरवार दूसरी आत्माओं को भी ये अनुभो होने लगता है गुद्धी में बैठ जाता है कि लक्षमी नायन का पाट किसका है जन्म लेने के बाद पढ़ाई होगी या पहले ही पढ़ाई हो जाती है बाद में पढ़ाई होती है जब पढ़ाई पूरी होती है तो फिर राजा ही मिलती है और लक्षमी नायन का कंभाईन रूपी विश्णू है अतात लक्षमी के संसकार जो प्योरिटी के संसकार है और अनारेन के संसकार जो ज्यान्दी तू आत्मा के संसकार है वो दोनों के संसकार मिलकर के एक हो जाएं तब ही विश्णु का पाइट प्रचाची हो रहे हैं तो ज्ञान की दर्ष्टी से तीसरे नेतर से जाना जा सकता है कि नाराइन का पाइट किसका है और नाराइन का पाइट किसका है बाबा आसमान से जो तारा तूटता है कहते हैं कि किसी महान पुर्च ने सरी छोड़ा है तब ही तारा गिरता है तो उस तारे को गिरता देखता है जो वो एक ही सांस में राम राम कहता है इसका बेद का मतलब क्या है आसमान में जो तारे हैं तो किसकी यादगार है चैकनली सितारों की यादगार है ये आत्में धर्ती के सितारे हैं ये धर्ती के सितारे जब शिव बाबा आते हैं इस सच्टी पर तो यादगी उंची उंची स्टेज में उड़ते हैं उंची उंची स्टेज में उड़ते उड़ते कभी माया का ऐसा पांख़ड़ा लगता है कि वो नीचे गर जाते हैं जैसे दुनिया में कोई शरीर छोड़ते हैं तो अर्थी को ले जाते हैं संसान गात में तो क्या गेते हैं राम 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 सत्य है तो ऐसे ये भक्तिवारग में प्रखा बन गही है कि वो आसमान की सितारे तूटते हैं तो तुरंट मुँझे क्या निकलता है राम राम बाकि उन सितारों की कोई बात नहीं है ये तो दर्थी की सितारों की बात है जो उंची स्टेज में चरते चरते अचानक नीचे गिर जाते हैं अने से बुद्दी बन्याती